हर्याना की हर अपडीट के लिए बेल आइकन दबाएं और सब्सक्राइब करें स्टीवी हर्याना नियूज मस्कार हर्याना नियूज देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ सोनी असा तानी तारू कर लेते सुपर फास्ट हंड़ेड वुलिटिन की ओर कोरोना वायरस का महा संकट हर दिन के साथ बढ़ता जा रहा है शुक्रवार को भारत में कोरोना के नए मामलों ने हर रिकॉर्ड को तोड़ दिया देश में लगातार दूसरे दिन कोरोना के दो लाग से जादा मामले दर्च के गए हैं कि इंडरेस वास्टा मंत्राले के नुसार देश में शुक्रवार को कोरोना के खुल दो लाग सत्रह हजार तीन सो त्परेपन के सामने आई हैं जबकि 1,185 संक्रमतों की मौत की खबर ह प्रदेश में भी कोरोना लगातार बेकावू होता जारा एक दन में 5,858 ने मामलों की पुष्ची हुई और वही 2,743 मरीज जिलाज के बाद ठीक हुए हैं प्रदेश में 24 घंटे में कोरोना से 18 मरीजो की मौत के खबर है और वहीं गुरुगराम से 1,434 परीदाबाद से 810 ने केस सामने आई सोनिपत में कोरोना के 336 में केस और जिंद से 243 में केस सामने आई इसके साथ करना से 370, पंच्पूला से 315 में कोरोना केसित सामने आई हैं इसार से 381, यम्नानगर से 174 में मामले सामने आई, अमबाला से 394, पानिपत से 248 में कोरोना केसित सामने आई हैं इससी के साथ रोहतक से 218 सरसा से 120 ने मामलों और फतयाबास 149 और जअजच से 125 ने कورोना के इस्ताम में आई हैं मुखेमंती मजूलाल आश्याम पांच बजे जन्यतासे समबाद करेंगे हरियामा की रात कारेकरम में मुखेमंत्य मुणवरलाल जनतास सीधा समबाध करेंगे कोरोना के बड़ते मामलों के पीच हरियाना में 9 से लेकर 12 तक के सभी विद्यानों को बंद करने के आदे जारी किए गई 9 से लेकर 12 तक के स्कूल की सप्रेल तक बंद किये गई अर्याना के सिक्षा मंत्री कवरपाल गुजर ने मीडिया से बाच्वित करते हुए कहा कि कोरोना के वर्तिस संकर्मन को देखते हुई ये पैसला लिया गया है क्योंकि लगाता रहा हाद्याना में कोरोना के माम ले वर्तिस आ रही है तिक्चा मंत्री कवरपाल गुजद ने कहा कि आगे जो भी परिस्थिती होगी उसके अनुसार आगे फैसले लिए जाएंगे सभी से यही अपील है कि कोरोना से बचने के लिए जो भी नियम है उनका पालन करें गुरोना के ने स्च्विन के प्रदेश में छेने मामले सामने हैं प्रदेश के स्वास्तमंत्री और निलविज ने इस बात की जानकारी दी बीज़ ने जानकारी दी कि हम हरियाना में करीब 36,000 टेस्ट कर रही हैं औक्सिजन की कमी पर बोलते हुए निलविज ने कहा कि हर्याना में औक्सिजन, वेंटिलेटर और बेर्ट की कमी नहीं है अगर आवशक्ता पड़ी तो स्कूल, धर्मशालाओं को अस्पताल बना सकते हैं इसको लेकर अधिकारियों को आदेश देगी गए हैं वेक्सिन को लेकर लोगों में भमके स्थिती है इस बात पर विजज ने कहा कि पहले वी रोधियों ने लोगों को भम में डाला था लेकिन अब लोग सामने आ रही हैं और संस्थाओं को हमने इसमें जोड़ा है जिसके कारण पूरा सहयोग मिल रहा है कॉंग्रेस मासेचीव रनदीब सुर्जेवाला कोरोना फॉजिटिफ आए गए सुर्जेवाला ने इस बात की जानकारी ठीट कर साम सकी इसी के साथ उन्होंने संपर्ट में आई लोगों साई सोलेट होने को पूई काहा देली में आज जात दस बजे से वीकेंड कर्फ्यू लगाया जा रहा है कर्फ्यू के दुरार मॉल जिम स्पा और सबागार बंद रहेंगे और वहीं सिनिमा घर में भी केवल 30-30 प्रतिशत दर्शक ही जा सकेंगे तो शाम में कोरोना को लेकर लापरवाही बढ़ती जारी है जिससे मरीजों के संख्या में बेजाख्वा हो रहा है बढ़ते संकर्मन के चलते स्थानी बसद्दे पर साथ रोडवेज करमचारी कोरोना पोज़चे हो चुके हैं कल शाम तक उनकी संख्या बढ़कर पंद्रा हो गई जिसके बाद रोडवेज में सफर करना दिलावना हो गया है और इसी संबन्द में जानकारी देते हुए सामाना अस्पताल के मुख्य शुकत साथिकारी ने बताया कि कस्दों में मरीजों के संख्या लगातार बढ़ती जा रही है उदर रोडवेज करम चालियों के फोज़जी पाये जाने के बाद बस्टेंड में फिल्हाल के लिए एंट्री बंद कर दी गई है और बसों को सनेटाइज कर देंके बाद इसमें एंट्री हुज़ पाई गई कोरोना के बड़ते मामलों के बीच प्रदेश सरकार के उसे नाइट कर्फियू लगाया गया है सिद्रीश प्रशासन भी नाइट कर्फियू के दरान एक्शन मोड में नज़रा रहा है यम्रानगर में नाइट कर्फी के दरन रेस्टोरेंट धाबी और कुछ फास्ट फूद की रहे रिया लगी हुई नज़राई और इसी दोरान पोलिस ने सब भी के खिलाफ कारवाई की जीसी और एस्पी ने नाइट कर्फीव में बेवज़ाय सडकों पर घूम रहे लोगों को रोक कर उंसे पुछताच की यम्रानगर के जीसी ने कहा कि जो भी नियमों का उलंगन करेगा उसके खलाफ कानूनी कारवाई की जाएगी जीसे ने कहा कि नाइट कर्फीव के जो निर्वेश हैं उसकी पारणा करवाई जाएगी जो कोरोना के पॉजिटिव पेशेंट हैं अगर वो भी हो माईस वलेशन के दौरान बाहर घूमेंगे तो उनके खलाफ भी पानूनी कारवाई की जाएगी प्रदेश में कोरोना को लेकर सरकार नाइट कर्फीव कैलान किया जिसका असर पानीपत में देखने को मिला जब रात में हारियाना नियूज ने पानीपत की सड़कों पर इसका रियलिटी चेक किया तो लोग कोरोना को लेकर जाग रूप नज़र आए बात अगर पानिपस्जले की करें तो यहां हालात बत्सबत्तर हैं पानिपस्जले में वीवार को 219 में संक्रमित केस मिले 73 प्रतिशत मरीज होंग आईसोलेशन में है प्रशासन के उसे बिना मास्क पेहने वाहन चालकों और पैदल उख्रूम रहे लोगों के चालान काती जा रहे हैं प्रशासनी कदिकारी ने बताया कि कोरोना के बड़ते मामलों के बीच चालान में तेजिलाई गई है पुलिस का कहना के शुरुआते दौर में लोगों को समझाया जा रहा है और अगर उसके बावजुद भी लोग बिना मास्क के घूंगते हुए नज़र आ रहे हैं तो उनके खलाफ सक्त कारवाई की जा रही है इस समय पूरे देश में कोरोना के महामारी दोबारा से अपनी दस्तक दे रही लेकिन छज़र के लोग हैं कि पूरी तरहां से लाफर बाह नज़रा रहे हैं यांके में बाजारों में चाहे दुकानदार हो या ग्राहाक सब ही सरकारी नियमों की खुले आम भज्जिया उड़ा रहे हैं कोरोना के बड़ते संकर्मन और अहरदवार कुम्भ में हर दिन मिल रहे संकर्मेतों की संख्या को देखते हुए संतों और श्रधालों को देखते हुए बायोजन को जिल्द ख़त्म करने की चर्चा यह जोर पकड़ गिया है इसी चर्चा के बेच गुर्वार को निरंजनी अखाडे ने कुम्भ की स्माप्ती की खुशना कर दी अखाडे के सचीव महांत रवेंद्र पूरी ने कुम्भ की स्माप्ती की खुशना करते हुए कहा कि कोरोना के बड़ते प्रपोप के चलते अखाडे में ये पैसला लिय कि 17 अप्रेल को कुम्ब मेला समाप्त कर दिया जाएगा अखाड़े के सचीव महंत रविंद्र पुरे न इस दुरान अन्या खाड़ों से भी मेला समाप्त करने के अपील की और कहा कि कोरोना संकर्मन को देखते हुए लोगों के हिद में मेले का समापन हो जाना चाहिए सुबे के मुख्या मनहुरलाल ने विदेश सहयोग की समिक्षा बैठे की अध्यक्ता की इस दुरान उन्हों अधिकारियों को निर्देश देते हुए कहा कि अक्षीत के सामाजी का आर्थी कल्यान के लिए हरियानभी प्रवासियों के साथ मजबूत संब्ध विक्सित करना विभाग की सरवोच प्रात्मेक ता होनी चाहिए मुख्यमंत्री मनोहलाल ने अधिकारियों को गो ग्लोबल अप्रोच के माध्यम से हरियाना को ग्लोबल ब्रांट के रूप में स्थापत करने के लिए दुनिया भर के चुक निवेशकों की पहचान करने के निर्देश दिये हैं मुख्यमंत्री मनोहलाल ने निर्यात बजाने की दिशा में देश्वार लक्षित गतिवीधियों अभी तयार करने के निर्देश दिये बैठक में मुख्यमंत्री को अउगत कराया गया कि दूतावासों के साथ समनवे को और मजबूत करने के लिए विफाग द्वारा समर्पिक परियास किये गए हैं मुख्यमंत्री मनोहलाल ने चंडिगर्ड में H.S.I.I.E.D.C. के अधिकारियों की बैठक के अधिक्ष्टा की मुख्यमंत्री ने प्रदेश में नाधिकर तक शेत्रों में चल रही हुद्योगों को रेगुलर करने के लिए पॉलस से बना कर उसे जल्द से जल्द अमली जामा पहचाने के निर्देश दिये इस बैठक में उपर मुख्यमंत्री दुश्रंग चोटाला भी मौजूद रहे मुख्यमंत्री ने अधिकारियों को निर्देश दिये कि किसी बीस तर पर कोई समस्या ना आए इसके लिए नियम काईदे ड्रॉफ्ट कर काम को आगे बढ़ाया जाए बैठक में बताया गए कि समन्द में अब तक यम्रानगर, फरिदाबाद, पानीपत और रातक में उध्योगों का सर्वे किया गया है सर्वे रिपोर्च के अनुसार यम्रानगर में कुल 4742 उध्योग हैं में से 1413 कंफर्मिंग जोन में जबकि 3329 नौन कर्फर्मिंग जोन में हैं इस सर्वे रिपोर्च के बाद इन उध्योगों का पांच प्रतिश्चत रेंजम सेंपल वरिफिकेशन संबादित म्यूनिसिपल कमिशनर को अगले एक सब्ता में निफ्टाने के मिर्देश किये गए तौनिपत के नाज मंडी में बगएर मैसेज के फसल लेकर आने वाले किसानों की फसल की खरीद नहीं हो रही है और वही मंडी में लाखों को इंटल गेहूं पड़ा हुआ नाज मंडी में लिफ्टिंग का काम भी भी निगती से चल रहा है दूसरी और एक बार फिर मंडी के आड़तियों की कई अजन्सियों की ओसे यहूं की फसल में कमिया निकाल कर उन्हें वापस बेचा जा रहा है जिसके कारण आड़तियों को काफी नुकसान उचाना पड़ रहा है सब्जी उत्पादक अक्षीत्र होने के बाद भी राद ओर में कोई स्थाई सब्जी मंडी नहीं है जिसके कारण में किसान और आड़तियों को परेचानी का सामना करना पड़ रहा है कोरोना के साथ महंगाई से भी अब लोग परिशान हो रहे हैं गोहाना में नवरात्वी के दुरान फलों पूजा की सामगरी व्रत में खाये जाने वाली सभी चीज़ों के दामों में इजाफा हो गया है पलों से लेकर पूजा के सामगरी में बीस से तीस फीस दीवर रोतरी दर्श की गई गोहाना की पुरानी सबजी वंटी में दुकानदारों की माने तो दो तिन दिन से भाव लगातार बढ़ते जा रहे हैं बाजार में जहाँ पूजा सामगरी के दाम बढ़ गए हैं तो वहीं फलों के दाम भी आस्मान छुने लगे हैं दाम बढ़ने से लोगों की जेब पर भी इसका असर देखने को मिल रहा है रिबाडी में सेकारिता मंतरी डॉक्रेटर बनյारिलाल ने कहा कि एम्स प्रोजेक्ट एक्षेत्र के सबसे वर्यूक लफधी है रिबाडी पहुचे सेकारि मंतरी बनमारिलाल ने एम्स प्रोजेक्ट को सिरे चड़ाने के लिए गाउं के लोगों का अभार देताया मुई प्रदेश में तेजी से बढ़ रहे कोरोना के मामलों पर वन्वारी लाल ने का कि मजदूरों को इजवार पलायन नहीं करना होगा उन्होंने आंदोलन कर रहे किसानों और आम जुनता से कोरोना के नेमों का पालन करने काव रह किया सौनिपत में यमनाक शेत्र एक बार फिर किसानों के बेच खुनी खेल बन गया है लंबे समय से चल रहा जमेन विवाद को लेकर शुकरवार को भी विवाद गहराता नजर आया सोनिपत यमिनाक छेत्र में शुकरवार को यूपी और हारियाना के किसानों के बीच में फसल करताई को लेकर छगड़ा हो गया जिसमें दोनों और से गूलियां चल गई और यूपी के रहने वाले किसान की मौके पर ही मौत हो गई इस मामले की जानकार ऐते हुए कुंडली ठाना प्रभारी डवी कुमार ने बताई कि हमें जानकारी मिली थी कि घाओं करुंपूर में यमुना व्यवात को लेकर गोलियां चली है पुलिस का कहना है कि मृत्तक या परीजनों के बयान के आधार पर कायरवाई की जा रही है गैधल में प्राइबेट स्कूल वेरफेर एसोसियेशन ने रोशमार्च निकाला और सचवाले में गया पंसोपा एसोसियेशन ने कहा कि सरकार का ये फैसला सिक्षास्थिती पर प्रतिकूल प्रभाव डालेगा चरिके दादरी में भी प्राइबेट स्कूल संचालों को ने स्कूल बंद करने के फैसले के खिलाप प्रदर्शन किया इस दुरान फैसले के खिलाप प्रदर्शन करते हुए स्कूल संचालकों ने मुख्यमंत्री के नाम CTM को ग्यापन सौपा स्कूलों के संचालक ने बताया कि सरकार के इस फैसले से उने काफे नुकसान हो रहा है स्कूल संचालकों ने मांग की है कि सरकार उनके स्कूल में लगे अध्यापकों, चोकेदारों और करमचारियों की तनख्वा का वहन करे सीमन ओरलाल के साथ हुई कॉन्फरेंस बैचर के राद जानकार देते हुए उपायुत प्रदीब कुमार ने बताया कि कोरोना के बड़ते मामलों को देखते हुए मुख्यमंतरी और स्वास्था मंतरी ने हिदायते जारी की हैं प्रदेश बर्मे सरकार ने हर दिन रात दस बज़े से सुबर पांच बिज़े तक नाइट कर्फ्यू लगाने का अलान किया लेकि लोहारू के नाजमंडी में कुछ अलग ही नजारा देखने को मिला लोहारू के नाजमंडी में रात को मजदूर काम करते नजारा इतना ही नहीं किसी भी मजदूर ने मास्क नहीं लगा रखा था और नहीं सामाजी के दूरी का यहाँ पालन किया गया इसके साथ ही मजदूर बिना देखे ही बगएर सफाई के कट्टों में गेहूं भरते हुए नज़र आई गुरवार को सरसा के चौज़ी देविलार विश्वेधाले में दो कोरोना संक्रमित मलने के बाद विश्वेधाले में सेक्शनी के गती बिच्शों को बंद कर दिया गया है विश्वेधाले के वाइस चांसलर रजमेर मलिक ने बताया कि विश्वेधाले में कोरोना प्रोचोकोल को अपनाते हुए सेनिटाइजेशन करवा दिया गया है इसके लावा विश्वेधाले के हॉस्टल खाली करवा दिये हैं और छात्रों को घर भीश दिया है गौतलब है किस से पहले भी विश्वेधाले में कोरोना संखमित पाय जाने के बाद इन दिन तक विश्वेधाले को बंद करवा दिया गया था हर याना में लगातार कोरोना के मरीजों के संख्या बढ़ती जारी से बीच डॉक्टर्स ने लोगों को फ्रेज केशन दे पानीई से परहिज करने की सलहा दी है अब लोगों का रुजान मिट्टी से बने मचकों की और बढ़ता जा रहा है जिससे कुमहार भी खुश नजर आ रहे हैं क्योंकि उन्हीं उमीद है कि जिस तरह अब गर्मी बढ़ रही है और मचकों की डिमांड उठ रही है वो पिछले साल हुए नुकसान से उठर पाएंगे और वहीं कुमहार दीपक का कहना है कि वो पिछले 20 सालों से मचके बनाने का कार कर रहे हैं विछले साल कोरोना के कारण काम पूरी तरह से ठप हो गया था लेकिन इस साल काम ठीक चलने के उमीद हैं अब इतक मचकों के डिमांड भी ठीक आ रही है सरसा सिएये पोलिस ने गुपतो सूचना के आधार पर कारवाई करते हुए तीन सटे बाजों को गरतार किया आरोपी आईपेल मैच में उन्लाइन सटे बाज़ी करते थे सरसा सिएये के टेम को गोलत सूचना मिली थे कि कुछ लोग आईपेल के मैचों पर सटे बाज़ी कर रहे हैं जिसके अधार पर उन्होंने सरसा के एक कॉलोनी में चापे मारी कर बीन लोगों को उनलाइन सटेबाजी में काम आने वाले सामान समय तगिरफतार किया। प्रदेश बर में कोरोना के मरिजों की बरते संख्याने सरकार के चिंताएं और बढ़ा दी हैं। प्रदेश बरते संख्याने सरकार के लिए थे लेकिन वहीं एक और जाखर के लोगों कोरोना नियमों की धच्जियां उड़ाते नजर आए। कोरोना से हो रही मौतों को देख्यों प्रदेश सरकार ने हारे शहर में अलपीजी शवदा सुस्टम लगाने का कारश शुरू किया। अंबाला कि गोबिंदपुरी शमचान घाच में लगबग 66 लाख़ की लागव से लगाए गई ये शर्दा अब इस्तेमाल में लिये जाएंगे। रिशासल ने गुबिनपूरी शम्शान घाठ की देखरे करने वाली खत्री सभा को आदेश दिया कि कोरोना से बनने वाले लोगों का संसकार लपीजी शवदा सिस्टम के जरी ही किया जाए दुकांदार बिना मास्क और बिना सोशल डिस्टेंसिंग के दिन नजर आए जिसका कारण अधकारियों की लापरवाही को बताया गया सरकार के उसे नाइच कर्फियू भी लगाया गया है वही कुछ लोग कोरोना को लेकर लापरवाही बरते नजर आ रहे हैं ऐसे में जिला प्रशासन ने लोगों को जागरू को करने का भी आन चलाया है यम्रानगर के बलासफूर में इस डियम खुद रोड पर आए और लोगों को जागरू किया और मास्क के बिना सणकों पर निकल रहे लोगों को मास्क वितरित किये क्रिशिकानूनों के खिला किसानों का अंदूल ने 142 वे दिन भी लगाता अफजारी है क्रिशिकानूनों को रप्षरने की मांग को लेकर किसान बौडर पजटे हुए हैं सिब्रेज सिस्टम खराब होने की वज़े से जगा जगा पानी छहरा हुआ है जिससे नाराज किसानों ने सरकार कौल्टी मीटम दिया है प्रदेश में चोरों के होसले दिन प्रते दिन बढ़ते जा रहे हैं ताजा मामला सलसा के नाजवंडी से सामने आया जहां बाइक सवार चोर गेहू की बोरी लेकर फरार हो गए जबकि एक चोर को वहां मौजूद लोगों ने पकड़ लिया चोरी की पूरी बारदा तो मंडी में लगे सिसी टीवी के मेरे में कहच हो गई प्रांस में कोरोना से मरने वालों की संख्या लगातार बरती जारी 24 गंटे में 300 लोगों की मौत के साथ ये संख्याई एक लाग के पार पहुच गई है प्रांस यूरोप का तीसरा देश है जहां माप कांकरा एक लाग के पार है इसे पहले ब्रिटेन और इटली में कोरोना से एक लाग से जादा लोगों की मौते हो चुकी है अमेरिका ने पाकिस्तान का चेहरा बेनकाब किया है अमेरिका के एक सांसुद ने कहा कि अफगानिस्तान में तालिबान की जड़े जमाने के पीछे पाकिस्तान का हाथ है पाकिस्तान से ही तालिबान नियंवित हो रहा है कोरोना महमारी की वज़े से गनतांत्रों दिवस के मोके पर भारत का दोरा रद होने के बाद बिटिश प्रथान मंत्री बॉरिस जॉंसन 25 अप्रेल को भारत के संक्षिप्त दोरे पर आएंगे इस जुरान भारत ब्रचेन संबंदों को नई उचाही देने के मकसद से व्यापार, निवेश, रक्षा और जलवायू परिवर्तन समित व्रफिन अक्षेत्रों में सहियों के लिए तैयार भात्वा कांशी 2030 रूप रेखा को अंतिम रूप दिया जाएगा अमेरिका ने पिछले सार के राज़पते चुनों में हसक्षे प्रण्य और अमेरिकी संखे अजंसियों में इस इंदमारी करने के लिए रूस को जमेदार ठहराते हुए गुरुवायर को उसके दस राजनियकों को निश्कासित करने और 30 से जादा लोगों और प्रमुख व ये जानकारी खुद रिजो बैंक ओफिंबिया ने सांचा की भारतिये रिजो बैंक ने बड़े और चोटे वित बैंक कोलने के लिए आए आठ आवेदनों को खुलासा किया और बियाई ने बताये कि युनिवरसल बैंक लाइसेंस के लिए चार आवेदक हैं कच्चे तेल और धातू की बड़ती कीमतों के कारण थोक कीमतों पर आधारित मुद्रास्वीती आच साल के उच्चे तमस्तर 7.39 प्रतिश्चत पर पहाँ चुगई है पिछले साल मार्च में मुद्रास्वीती का निमना थार होने के कारण भी मार्च 2021 में महा की महंगाई उचे सर पर रही पिछले साल कोविड-19 महामारी के प्रकोप को रोकने के लिए लगाए गए देश्वियापी लॉकडाउन के चलते कीमते कम थी NPS में 70 साल के बुज़र्ग भी खाता खुल सकेंगे PFRDNA सरकार के पास प्रस्ताव भेज कर इसकी अनुमती मांगी है सरकारी तेल कंपनियों के और से चुकरवार को पैट्रोल और डीजल की केमतों में कोई वदलाव नहीं किया गया दिली में पैटोल का दाम 90 रुपे 40 पैसे जब की डीजल का दाम 60 रुपे 70 पैसे प्र लीटर है मैंडर सिंग धोची सुपर किंग्स को आई पैल में जीत की रहा पर लॉटने के लिए शुक्रवार को पंजाब किंग्स के मजबूत बलेबाजी करम के सामने के इंदबाजी में सुधार करके उतरना होगा चेनरी को पहले मैश में दिल्ली कैपिटल्स ने साथ विकेट से हारा है जब के पंजाब किंग्स ने राजस्थान रॉयल्स को चार रन समाद दी मुबई के बानखेडे स्टेडियम में खेलेगे रॉमांचे मुकाबले में राजस्थान रॉयल्स ने तीन विकेट से बाजी अपने नाम कर ली है मुरिस की तुफानी बल्लेबाजी के अदम पर राजस्थान में दो गेंद शेशर रहते 148 रन का लक्ष हासल कर दिया बिसी सी आई ने गुर्बार को भारत ये खिलाडियों की सालाना नुबंद सूची जारी कर दी है इस सूची के नुसार कप्तान विराटकोहली, सिम्रित आवर्स के कप्तान रोहिट शर्मा और तेज गिंदबाज जस्परित बुमराइ ए पॉजटीव श्रेणी में बरकरार है साथ करोर सालान सेलेडी वाली इस शुटे परदे पर एक बार फिर से रामायन प्रसारित होगी रामाननश सागर के रामायन में सीता का किरदार निभाने वाली दिपेका चिकहलीया इस फोशल मीडिया पर दर्शकों के लिए ये खुश खबरी शेयर की फिल्म अवेनेता रिन्वे सिंग के साथ बने जा रही तमिल फिल्म अन्यन की रिमेक के ऐलान पर इसके निरमाता आसकर रवी चंदरन ने आश्चर ये जाहिर किया आसकर का कहना की फिल्म की कहानी के सारे अधिकार उनके पास सुरक्षित हैं और वो बिना उनकी अनुमती फिल्म का रिमेक नहीं कर सकते मशूर टीवी शो तारिक महता का उल्टा चश्मा के अभीनेता मंदार चंद वाज़कर कुछ समय पहले कोरोना संक्रमित हुए थे और वही अब शो के सेट पर 110 लोगों का कोरोना टेस्ट हुआ है जिसमें चार लोग पोज़टिव पाए गए है इस मामले को लेकर निर्माता असित मोदी ने शूटिंग बंद होने पर बाहर जाकर शूट करने और सेट पर चार लोगों की कोरोना संक्रमित होने की बाए